हेलो गाईज वेलकम टू व्याइप ट्रेडिंग ऑफिशल में आ गया हूं यूट्यूब पर लाइप जहां पर मैं सिखाता हूं व्याइप स्ट्रेडिज तो कैसे हो सब लोग उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे और ट्रेडिंग इंडस्टी में आप लोगों ने अ स्ट्रेड़ी का पार्ट सेवन वीडियो है तो मैं यहां पर एक बार नोट कर दिता हूं और उसके बाद फिर मैं आपको यहां पर समझाओंगा कि किस तरीके से यह जो वीडियो है किस तरीके से यह जो strategy है आप सभी लोगों को यहाँ पर help करने वाली है ठीक है तो आप देख सकते हो guys यहाँ पर मैंने note कर दिया है 151 strategy this is 151 strategy part 7 ठीक है तो 151 strategy का part 7 वीडियो में आपको मैं ले चलता हूँ आई चीमों को cloud एक indicator के पास जिसको आपने अगर पहले यूज किया होगा तो मैंने इसके part 2 मुझे याद आ रहा है मैंने part 2 अल्रेडी बना रखे हैं मतलब पहले में मैंने basic बताया था आई चीमों को cloud के बारे में second मैंने video बनाया था आई चीमों को cloud पार टू मतलब थोड़ा सा advanced level का लेकिन यहां पे मैं ना तो आज basic बता रहा हूं ना मैं आज advanced level का बता रहा हूं यह मैं आज guys बता रहा हूं उल लोगों के लिए जो वाकी में पैसा कमाना चाहते हैं guys यहां पे आपको करना है छोटा सा काम उस काम को करने के लिए आपको नीचे दिये गए link से account बनाना है जैसे आप account बना लोगे आप VIP group में direct आपको entry मिल जाएगी इसके साथ सा telegram का link मैंने यहां पे दे दिया है ठीक है इस telegram link पे आप जाओ और चैनल को जोईन कर लो guys अभी तक अगर आपने website को visit नहीं किया है तो आप यहां से जाके website पे visit कर सकते हो और website पे देख सकते हो कितने अच्छे अच्छे articles आपको यहां पे देखने को मिल जाएंगे strategy articles हैं तो बड़े अराम से आप यहां पे guys पढ़ सकते हो उन्हें समझ सकते हो और उनकी basis पे आप यहां पे पैसे अन कर सकते हो इसके साथ ही अगर आपने अभी तक VIP trading official का live channel जो youtube channel है उसको join नहीं किया है तो join कर लो बहुत अच्छी strategies guys आपको यहां पे देखने को मिल जाती है इन strategy के basis पे भी आप guys इतना पैसा अरन कर लोगे कि आप को अभी ऐसा लग रहा होगा कि क्या पता अरन होंगे या नहीं होंगे लेकिन definitely guys जिन लोगों ने मेरी strategies को ढंग से सही तरीके से implement किया है वो लोगों ने बहुत अच्छा पैसा अरन किया है तो यहां पे मैं बात कर रहा हूँ आज एक नए topic की बारे में 1517 strategy 7th part right तो guys इस वीडियो में मैं ले चलता हूँ आपको directly यहां पे जहाँ से आप इस indicator को select कर सकते हैं यहां पे आप देख रहे होंगे trends indicator में सबसे अ लास्त मा यहां पे आप देख सकते हो sentiment के ऊपर iChi moco cloud आपको दिख रहा होगा तो आपको क्या करना है आपको iChi moco cloud जो indicator है guys इसको यहां पे implement कर देना है तो जैसे ही आप यहां पे implement कर देते हो, वैसे ही आपकी strategy है implement हो जाती है, लेकिन यहाँ पर एक trick है, जो आपको दूसरे YouTubers नहीं बताते हैं, वो trick मैं आपको हर वीडियो में आपके सामने share करता हूँ, because guys मेरा दिखो aim है, आप सभी लोग सीखोगे, मेरी appreciation होगे मेरा YouTube channel grow करेगा, तो guys आप लोगों से एक छोटी से help मुझे भी चाहिए, because yeah, मैं भी मेरा अपना time spend कर रहा हूँ, तो मेरा जो YouTube channel है, इसमें comment करके जरूर बताना, इसको वीडियो को like करो, share करो और जो टेलीग्रम का group है, उसमें आप लोगों का फाइदा है, ठीक है, और मेरा YouTube channel है, इसमें भी आप लोगों का contribution रहेगा, और मेरा यहां पे पूरा-पूरा motivation रहेगा आप लोगों के लिए, मेरा time पूरा रहेगा आप लोगों के लिए, कोई भी problem है, उसके लिए आप मेरे को directly message भी कर सकते हो, call भी कर सकते हो, तो हम लोग discuss भी कर सकते हैं, ठीक है, guys, यहां पे मैं बढ़ जाता हूँ, अब strategy की तरफ, strategy में आपने देखा होगा, मैंने IGMA को cloud already यहां पे implement कर दिया है, ठीक है, आपने देखा होगा, यहां पे और 52, ठीक है, 9, 26, 52, guys, इन दोनों value में आपको कोई भी changes नहीं करने हैं, यहां पे 52 ही रखना है, यहां पे 26 ही रखना है, लेकिन यहां पे जो 9 है न, 9 की जगे, guys, यहां पे करना है 11, कितना करना है 11, अगर आप यहां पे 10 भी कर दोगे, तो भी चलेगा, ठीक है, लेकिन मैं आपको suggest करूँगा, यहां पे आप इसको 11 रखो, जैसे ही आप 11 रखते हो, आपकी जो strategy है, प्रॉपर तरीके से, guys, यहां पे implement हो गई है, अब यहां पे iCMO को cloud में, guys, एक यहां पे थोड़ इसी problem है, वो यह है कि जो लोग नए users हैं, जो लोग नए traders हैं, उनको थोड़ा सा confusion रहता है, यहां पे कि यार, इतनी सारी तो line है, आप पतानी हम कैसे trading करेंगे, क्या करेंगे, तो उसके लिए यहां पे, आपको अगर एक additional indicator की जरूद पढ़ रही है, तो आप उसको use कर लो, आपको यहां पे जिग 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 यूज कर लो, और जो जिग जिग की जो value है, guys, इसको कर लो 5, ठीक है, तो 5.5 आपकी value हो गई है, यहां पे जिग जिग की, अगर 5 नहीं कर पा रहे हो, तो 4 कर लो, 4 भी आपकी better है, 4.5, मैंना 4, अभी फिलाल, मैंना 4.5 भी कर रखी है, strategy, implement हो गई है, आप देख सकते हो, 151 का part 7 वीडियो मैं यहां पे आ रहा हूँ, आप सभी लोगों के लिए, strategy हमने implement कर ली, अब जो main concept है, वो आप सुरू होता है, यहां पे अब क्या करोगे, यहां पे, guys, यहां पे अभी आपको करना है, एक काम, मैं दो line, guys, यहां पे draw कर रहा हूँ, पहली line यह है, दूसरी line यह है, और तीसरी line भी यही है, मतलब यहां पे दो, मैंने यह arrow कहिज दिया है, देखो, यह जो blue line देख रहे हूँ आप, यह वाली blue line, यह आपकी signal line है, क्या है, यह आपकी guys है, signal line, signal line, मतलब आपको यहां से signal मिल रहा है, यह line, जिस भी direction में move होगी, उसी direction में आपको trade place करनी है, इसके confirmation के लिए, क्या वाकई में यह line है या नहीं, इसके confirmation के लिए ही, हमने यहां पे यह जिग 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 यूज किया हूआ है, आप देख सकते हूँ आपे, यह जिग जिग मैंने यूज किया है, यह candle के लिए, तो आपको तीन चीज़ें focus करनी है guys, पहला आप, जैसे ही आइची मों को cloud आप add करोगे, इसकी जो value है, 11 टकनी है, 9 की जगा, तो पहली वाली value आपको change करनी है, from 9 to 11, and secondly, you have to select another indicator, that is जिग जिग जिग, and select the value of it, 4.5, ठीक है, तो इसकी जो value है, वो आपको करना है 4.5, आपने 4.5 value भी कर दी, अब guys, यहाँ पे आपको दो line पे focus करना है, पहला तो यह वाली line, जो blue line है, second आपको यहाँ पे candles, जिस भी direction में यह line जाएगी, उसी direction में candle भी जाएगी, उसी direction में आपका यह jig jack भी जाएगा, तो यहाँ पे अब हम एक start करते हैं, एक trading यहाँ प place करने वाले हैं, तो मैं यहाँ पे कुछ trades guys place करूँगा, यहाँ पे upward direction में एक मिनट की trade, ठीक है, तो मैंने यहाँ पे upward direction में एक मिनट की trade, 3-4 trades guys मैंने place कर दी है, into the upward direction, एक मिनट का time span मैंने रखा है, इस सारी की सारी trades की जो performance है, वो measure करेंगे, यहाँ पे इसकी बाद जो नया point आता है, वो आता है कि क्या यह जो indicator है, क्या यह जो signal line है, क्या यह जो candles है, हर जगे ऐसी ही बनेंगी, या फिर अलेलग बनेंगी, तो guys मैं आप एक बात आप सभी लोगों के लिए clear कर दूँ, कि यह जो indicators है, ठीक है न, यह जो indicators है, यह indicators अगर cloud के उपर बन रहा है, ठ ताइम पर आपको यह strategy थोड़ा सा नहीं use करना चाहिए, लेकिन अगर यह cloud के उपर या नीचे नहीं, यह cloud से थोड़ा सा हटके है, मतलब cloud के बिलकुल उपर ना हो, जैसे मैं अगर आपको यहाँ पर बताओं, मैं यहाँ पर बताओं, यह आप देख सकते हो, हम strategy भी समझ साथ के साथ यह profit भी हो गया मैं इसका, ठीक है, यह जो आप dark circle देख रहे हो नहीं, यह जो colored space आप देख रहे हो, यह, sorry, यह मैं थोड़ा सा draw करके आप लोगों को दिखा दूँ, यह, यह आपको दिख रहा होगा guys, मैं color भी यहाँ पर different ले लेता हूँ, white ले लेता हूँ, so यह चीज, guys, यह हैं cloud, ठीक है, तो इन candles की, जैसे यह जो candles है, यह जो candle है, यह जो candle बन रही है, थोड़ा सा दूर है, cloud से आप देख सकते हो, बहुत, बहुत उपर है, बहुत उपर है, यह signal line देख रहे हो, बहुत उपर है, तो जब भी यह signal line, या फिर यह candles, इस cloud के नहीं जो मतला बहुत ज़्यादा सटीक नहों इसके, right, so there should be a distance between the cloud and the indicator and the signal line, so whenever you see such scenarios and such symptoms do not trade, but अगर आपको लग रहा है कि यह बहुत ज़्यादा different है, बहुत ज़्यादा difference है, इस signal line के बीच में और इस cloud के बीच में, इस candle के बीच में और इस वले cloud के बीच में, तो आप वहा का कोई charges नहीं है, loss का कोई chance ही नहीं है, ठीक है न, तो आपको यहाँ पर, एक चीज़ guys तो समझ में आई गई होगी, कि यह जो clouds हैं, ठीक है न, यह clouds basically होते हैं, market जब fluctuate होती है, इन ही के कराण होती है, जैसे cloud बने, यहर आप normally समझो, मैं यहाँ पर cloud जो word यूज कर रहा Suppose आप अपने घर से कहीं जाने वाले हो, if you are just planning to move outside from your house, and अगर आपको लग रहा हो कि यार बादल हो रहे हैं, तो आप क्या करोगे, आप सोचो कि यार बादल हो रहे हैं, मैं अपने जल्दी से निकल लो, मतलब बारिस ना हो, उससे पहले आप निकल लो, so that you can arrive that particular location, तो यहा cloud है, तो भाई cloud से थोड़ा सा यहां पर आप जल्दी से trade ले लो, मतलब यह cloud नसदीक आए, यहां पर देख सकते हो, आप यह cloud नसदीक आए, उससे पहले यह आप trading अपना कर लो, profit अपना book कर लो, तो यह थोड़ा सा आपको समझने की चीज़े, cloud से जिस भी direction में हो, हो सकता अपनों की जो distance है, यह आप देख रहे हो, distance, मैं एक गूसरी करणसी पे लेता हूं, वहां पर आप लोगों को समझाने की कोशिस करता हूं, आप देख सकते हो, यहां पर, बहुत अच्छे तरीके से आप लोग देख सकते हो, यहां आप यह उपर cloud है, और हमारी जो candle है, वो यहां पर आपका जिग जग चल रहा है, और यहीं पर आपकी candle move हो रही है, तो यह जो scenario है, ठीक है, यह scenario ट्रेडिंग करने का है, मतलब यहां पर ट्रेडिंग आप कर सकते हो, यहां पर लगा सकते हो, लेकिन अगर यही signal line थोड़ा सा यहां पर कहीं पहुँच जाती है, यह ही candles यहां पर कहीं आ जाती है, उस time पर आपको यह award करना चीए, तो मुझे उम्मीद है कि आपको यह strategy समझ में आ गई होगी, इससे पहले अगर आपने इससे पहले वाला पार्ट नहीं देखा है, आईचे मुको क्लाउड का जो first part है, second part है, वो आपने नहीं देखा है, तो उसको भी हाँ देख सकते हैं, लेकिन नहीं भी देखा है, तो भी चलेगा, बसर थे, आप यहां पर इन दो चीज़ों को ध्यान रखो, कि आपको एक दूसरा एक additional support के लिए indicator लेना है, जिसका नाम है जिक जैक, लेकिन उसकी जो value है guys, 4.5 करनी है, कोई योटूबर नहीं ब बाउज कर लेना, दोबारा से दिखना, कोई डरने वाली बात नहीं है, लेकिन guys, थोड़ा सा आपको smartly play करना है, be smart in this digital life, तो आपको यहां पर smart होना पड़ेगा, थोड़ा सा, तो guys, उम्मीद करता हूँ, strategy आपको समझ में आ गई होगी, profit भी हमें, यहां पर अच्छा कास profit है, जो book है, वो कर सकते हो, इसके साथ ही, अगर आपने अभी तक टेलिग्राम का link, जो group है, वो join नहीं किया है, तो इसका link आपको मिल जाएगा, description में, टेलिग्राम का ID आपको यहां पर दिख रहा है, आप चाके इसको join करो, VIP trading official से अभी तक अगर नहीं जोड़े दियार, 30 लाग रुपे का, जिलनों को loss हुगा है, वो लोग अपना recovery करके जा चुके हैं, और अब अपना profit gain कर रहे हैं, so guys, ज्यादा wait मत करो, कहीं loss हो रहा है, तो फटा फट से महां से quit करो, और VIP trading official को आप join करो, so thank you so much guys for watching this video, love you and meet you into the next video, so thank you so much and take care.